ब्रिक के बाद आपका स्वागत है गंगा सवेरा देख रहे हैं आप और खबरों का सिलसला फिर से जारी oire के कपाट खो जाएंगे कल यम्दोत्ति जाम के कपाट खोले हैं मंदिर पहले चोटा मंदिर था लगो मंदिर था उसके बाद जो है गुर्खों के समय पर काजयमर नरेश्वों के द्वारा भी इस मंदिर के लिए दान दिया गया और भारत धर्म समाज भारत धर्म कमिटेश्चे परावर तयार किया और आज से लगवक सो बरसों पहले से ये मंदिर इस रूप में स्थापित है और मुखवा के जो हम भारदवाज गोत्रिय प्राहमन हैं जिनका त्रिपरवर है माध्यान्दिनी शाका है कात्यानी शूत्र है और हम लोग बंच परमपरा से इस गंगामिया की इस मंदिर के सेव पुजारसना और प्रबंद वेवस्तावी संचालित करते करते आ रहे हैं और आज हम परस 2021 के यात्रा सीजन में प्रारंब कर रहे हैं शांग पांग विदी से हमारे मंदिर के जो विद्वान कर्मकाने ब्राहमन है जो रावलतिर प्रोइद बिन्द हैं गंगामिया का विश उसे निभाय जाता है हमारे सहियोगी विनोध हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनसे जानकारी लेते हैं कि लगातार ये दूसरा साल है विनोध जहां पर श्रधालू नहीं है लेकिन ये परंपरा सदियों से चलिया आई है मागंगा के कपाट खोलने की तै मुहर्थ पर आज 7.31 मिनट पर गंगोत्री धाम के भी कपाट खुल चुके हैं और ऐसा पहली बार नहीं है ये दूसरी बार है कि इस बार भी चारधाम यात्रा पून रूप से प्रभावी थे और इस बार तो यात्रों का उस्थागित कर दिया गया है और आज अक्षे त्रित्या के कोरोना के नियमों को देखते हुए इस बार भी चारधाम यात्रा प्रभावित हुई और गंगोत्री धाम के कपाट जैसे ही खुले पूजा पून रूप से विधिवत पूजा अर्चना की गई उसके बाद ही 7 बजकर 31 मिनट पर गंगोत्री धाम के कपाट खुले गए ती इस बार भी चारधाम यात्रा में जैसे ही कपाट खुले गए तो ऐसा ही विधिवत रूप से आज पूजा अर्चना गंगोत्री धाम में होने के बाद में 7 बजकर 31 मिनट पर गंगोत्री धाम के कपाट खुले गए हैं और तीत प्रोईत और मंदिर समीति के 21 लोगों की उपस्तिती में ही ये कपाट खुले गए हैं अक्षेत्रित्या का शूब महुरत है और आज शूब मूर्थ के अवसर पर 7 बजकर 31 मिनट पर गंगोत्री धाम के कपाट खुले गए हैं और पिछले साल प्रोणा का कर्फ्यू लगाता लागना लगाता तो एक विवस्ता बनाई गई थी कि बारिश दालू तो नहीं आए कि देखें अभी फिलहाल सभी के लिए पून रूप से परतिबंद किया गया है क्यूंकि अभी पूजा पार्ट जिस तरह से अलग लग धामों के कल यमनोत्री धाम के कपाट खुले उसमें भी यही दरश्य देखा गया कि करीमंदी समीति और तिर्थ पुरूइत के 21 लोग राज्य सरकार ने किसी भी धाम में किसी को भी प्रवेश करने की इजाजत नहीं दी है मंदीर समीति और तिर्थ प्रोहित के जो पुजारी हैं उनी के उपस्तिती में कपाट खुले गए हैं और कल भी यमनोत्री के कपाट जब खुले थे तब भी 21 लोग मौजूद थे और बढ़ते कोराना संक्रमन को देखते हैं तमाम राजी सरकार ने अलवाइस भी जारी की गई हैं अभी अभी बस परंपराओं का निर्वहन चल रहा है यसी प्रार्थना के साथ की आने वाले वक्त में ये तस्वीरे बदले लोगों की जिंदगी में जादा चैन हो सुकून ह देखते हैं मागंगा का आशिरवाद लोगों तक कैसे पहुंचता है विनोध आपका शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए ग्रेटर रोड़ा की कबर है चुनावी रंजिश में गोलियां चले हैं आपको बताएं बीडिसी प्रत्याशी के पिता को बदमाशों ने गोली मार दी है गोली लगने से प्रत्याशी के पिता के मौत हो गई है और ये बदमाश गोली मारकर बड़े आसानी से फरार भी होगहैं मौके पर डीचीपी एडिशनल डीचीपी भारी पोलस फोर्स टानाथ है लेकिन होसले कितने बुलंद है बदमाशों के बीडीसी प्रत्याशी के पिता की गोली मारकर हत्या करके मौके से फरार हैं। अब डीसीपी अडिशनल डीसीपी भारी पोलिस फोर्स मौके पर पहुँच के हत्यारों तक मौचने की कोशिश में हैं। तो ग्रेटर नोडा से स्वक्त की बड़ी खबर चुनावी रंजिश और बीडीसी के पिता की हत्या करके कुछ बदमाश फरार हो जाते हैं। मौके पर पोलिस मौजूद हैं। तमाम सभूत खगालने की कोशिश कर रही हैं। जिसके आधार पर इन हत्यारों तक मौचा जा सके। आट वाई अगलेसिंग की मौफ हो गई जैबके दूसरा जया गई दूसरा भाई जो था वो प्रयाग्राज रिफर किया गया दूसरे भाई की हालत भी नाजुक बता ई किका रही है। तो एक की मौत हो गई है और दूसरे की हालत गंभीर है उसे प्रदाब गड़ से प्रयाग राज के लिए रिफर कर दिया गया है तो सिग्रेट नहीं देना इतना भारी पड़ गया कि एक की जान चली गई और एक की जान मुश्किल में है दो भाई हैं अकलेश सिंग और उमेश सिंग एक दुकान खोले हुए हैं इसमें पर्चून की दुकान है और आरो का प्लांट भी है यहां बैठे थे तो चार वदमास दो मुद रसाइकल पर सवार हो करके आये हैं और आ करके इन्हें गोली मालकर प्यायल कर दिये हैं घायलों को ततकाल पुलिस और पब्लिक के शहयोग से आस्पिटल भेजा गया है दोराने इलाज अथिलेश सिंग की मृत्यों हो गई है कोरोना काल में डॉक्टर्स जी जान से जुटे हैं लेकिन कुछ जगों से लापरवाही की भी खबरे आ रही हैं ऐसी ही लापरवाही को लेकर इटावा की सांसर द्रमा शंकर कठेरिया ने CMO की क्लास लगा दी दरसल अस्पताल में बदहाली की स्थिती देकर सांसर जी भड़क उठे CMO को स्वास्त व्यवस्था ठीट करने के लिए 24 घंटे का अल्टिमेटम दे दिया बताया जा रहा है कि पिछले एक महिने से वेंटिलेटर बंद पड़े हैं चालू करने के लिए ठोस कोशिश नहीं की गई अस्पताल की बदहाल स्थिती को लेकर मरीज के परजनों ने सांसर से शिकायद देगी तो वही कुछ लोगों का कहना है कि कोरोना का प्रकोप कम होने के बाद ही सांसर जी जमीन पर उत्रे हैं कि दूसरी लहरा करके कम हो गई यह बहीं अब जंक प्रितनीद्यों ने कोविड अस्पताल के रोख करना शुरू कर दिया हमारे साथ इस पर इटावा सांसर राम शंकर कटेरिया जी मौजूद हैं उससे जानते हैं कि कोविड अस्पताल में मरीजों का क्या हाल है सर अब आ यहां पर जो जानकारी मिली है तो उस जानकारी में हमारे पास पूरी तरह से यहां पर ऑक्सीजन किसी तरह कोई कमी नहीं है और किसी तरह बैड की कमी नहीं है और जो बेंटीलेटर की बात है यहां बेंटीलेटर भी सारे पर्याप्त हैं तो किसी तरह कोई दिक्कत नहीं ह यहां सारी टीम पूरी लगी हुई है हम लोग भी पूरी चिंता कर रहे हैं और यहां जो पेशेंट अभी भरती हैं लगबग 70-80 हैं तो उनकी स्थिती भी कोई नाजुक नहीं है वो कंट्रोल में है और उनका ऑक्षीजन जो एक तरह से काजा वो ठीक है और बिहार से सठे गाजी पूर जिले में तीन चार दिन पहले लाशों के नदी में बहने का सिलसला शुरू हुआ था जो लगातार जारी है प्रशासन का कहना है कि बिहार के मोहनिया भबुआ और कैमूर के इलाकों से लाशे बहकर आ रही हैं कुछ दिन पहले बिहार से सठे कि आम पास बेरियर लगा दिया गया था ता कि शव बिहार की सीमा में ही रुक जाएं ऐसा ही कुछ हाल जमानिया तحसील के अतलाशपूर में दिखा यहां पर पुलिस ने वरीकेटिंग की है नदी में और शवों को वापस बिहार की सीमा में बहा दिया जा रहा है तो प्रशासन का कहना है कि जो श्चाव आ रहे हैं ये बिहार की तरफ से बाहर जा रहे हैं ऐसे में नदी में बेरिकेटिंग की है तो कुल मिलाकर सीमा अविवात की स्थिती बरी हुई यूपी में एक तरफ कोरोना से तरही माम मचा है तो अब ब्लाक फंगस की दस्तक भी देखी जा रहे हैं कोरोना से ठीक हुए मरीजों को अपना शिकार बना रहा है ये ब्लाक फंगस और इससे इनकी आखों की रौशनी पर सीधा अटैक हो रहा है एक हपते के अंदर यूपी समय पूरे देश में ब्लाक फंगस के मामले बढ़े हैं एक्सपर्ट की माने तो ब्लाक फंगस का खत्रा डाइबिटिक लोगों को जादा है और कई स्टडीज बता रही हैं जो स्टिरोइट्स दिये जा रहे हैं ऐसे लोगों के उपर उनका असर भी या साइड इफेक्ट कोविट से ठीक होने के बाद तो ऐसे मामले आने शुरू हो गए हैं तो जिन लोगों ने कोविट से रिकवर किया है और डाइबिटिक हैं तो उन्हें अपना खास ध्यान रखना होगा अपने डॉक्टर के टच में रहना होगा भले ही वो कोविट से रिकवर हो चुके हैं अपने शरीर के हलके फुल के लक्षनों को भी डॉक्टर तक बताना होगा पहुचाना होगा मतुरा में ब्लैक फंगस के तीन मामलों ने स्वास विभाग में हरकब मचा दिया है जिनमें दो मरीजों को ट्रेस कर लिया गया और तीसरी की जानकारी जुटाई जा रही है और मतुरा में भी वामले सामने आए बिल्कुल अभ्येश यह चिंता जनक स्थेती है लेकिन यहां पर भी थोड़ी जागरुकता की जरुरत है जो लोग ठीक हो चुके हैं जिनकी इम्म्यूनिटी यानि रोग प्रती रुधक शम्ता पहले से कम रही है यानि जिसने ओर्ग अपरेल से ही मेरी रोशनी चली गए थी मैंने वहां की नर्सों के स्टाप से भी बोला डॉक्टर से भी बोला सभी लोगों से बोला लेकिन उन्होंने कोई रैस्पॉंस नहीं दिया तो उसके साथ जो अगर जब सही हो जाते कई लोगों में सही होने के बाद भी जब सुगर लेवल हाई रहता है तो ऐसे लोगों में क्या होता है नाप में कोई प्रॉलम प्रियेट होती है या फिर कहीं भी एक एपसिस टापी बनती है तो उसमें ये फंगर से वो मल्टिप्लाई और गूरूद करने लगता है बिजनौर के अगर आप बात करेंगे तो ब्लाक फंगस के मरीजों की दस्तक यहां भी दिखाई दे रही है इलाज के अभाव में मजबूरन निजी ENT चिकित्सकों को बाहर इलाज के लिए भीजा गया जा रहा है पिछले 10 से 15 दिन के भीतर 10 से जादा मरीज ब्लाक फंगस के आ रहे हैं खासतोर से यह वो मरीज हैं जो कोरोना संक्रमित थे लेकिन शुगर के मरीज हैं ज़नौर में ब्लाक फंगस की दवा की कभी की वज़े से डॉक्टर मरीजों को बाहर इलाज कराने की सलाह दे रहे हैं कोरोना संक्रमित को डॉक्तर में सलाह दिया कि रोजाना शुगर लेवल चेक कराएं औक्सीजन लेवल कम होने पर घर पर ऑक्सीजन कता ही न लें कोविट संक्रमर काल अउक्सीजन से औरही मोतोग बीज गाज़ीपूर से रहत दिनवाली खबर आई है जिलास्पदाल में आज से अक्सिजन प्लांट की शुरुआत हो गई और अब एक साथ 45 बिट पर मरीजों का अक्सिजन दी जा सकेगी कुछ दिन कूर जिलास्पदाल में अक्सिजन की कमी की खबरे आ रही थी कि बेखे कोविड-19 का जो सेकेंद वगाया उसमें निरंकर जितने भी पेसेंस मेलें सबको ऑक्सिजन की आवशकता थी और एक परसे आक्सिजन की मांग डुहत बन गई और श्रीज़ें सिलेंडर्स और अच्शियन प्लांट्स और अच्शियन कंसंट्रेटर्स पर अलों देवर होते गए तो कि हमारे जिला स्पिताल में अक्सिजन प्लांट पूर में दो साल पहले बना था बद फॉंक्शनल नहीं था डिफेंट पड़ा हुआ था और कोई भी मशिनी वगरा वहां नहीं लगी बात मुझजफर नगर की भीशन सड़क हाथसे में तीन लोगों की मौके पर दर्धनात मौत होगे जबकि दो घायल है घटना की सुचना पर मौके पर पहुंची पुलिस में घायलों को इलाज के लिए जिला चिकित साला में फर्ति कराया हालत को गंभीर देखते हुए मेरट रिफर करना पड़ा है जबकि दूसरे का इलाज जिला चिकित साला में ही जा रही है पुलिस ने इन रितकों के परिजनों को पूरे मामले की जानकारी दी जबकि घटना के बार ट्रक चालक मौके से वरार बताय जा रहा है पुलिस में ट्रक पर कब जिल्द ले लिया है तो मुजफर नगर की ये तस्वीर है तो सड़क पर सुरक्षिब चलना बहुत जरूरी है क्योंकि अन्जाम बहुत बुरा होता है पस्वी यूपी के खबरों का रूप करते है हापुर में घरेलों विबाद में पती ने पत्नी की क्यांची से हत्या कर दी पुलिस ने आरूपी पती को हिरासत में ले लिया जबकि महिला के परिजन दहेट के चलते महिला के हत्या का आरूप लगा रहे है विरुजबाद में बरात में जा रही स्कॉर्पियो का स्टेरिंग फेल होने से गाड़ी पेड से जा टक रही हादसे में तीन की मौत हो गई दो घाल बताय जा रहे हैं घटना थाना सिरसागंच शेटर का है मैंपुरी में जमीनी विवात के चलते दबगों ने कई राउंड फाइरिंग की जगड़े के दौरान बीजबशाव करने आए मतुरा नगर में गम की कूड़ा उठाने वाली गाड़ी ने महिला पुलिस करने को टक्कर मारदी इलाज के दौरान महिला से पाई की मौत हो गई कोविट कर्फ्यू का पालन करते हुए यमनोतरी धाम के कपाट खोल दिये गए थी और इसी के साथ उतराखन में चार धाम यात्रा की शुरूआत हो गई है हलांकि इस बार भी पिछले साल की तरह ही बिना श्रद्धालों की मौजूदगी में सन्नाटे के बीच कपाट खोले ये लगातार दूसरी बार है जब सिर्फ तीर्थ पूरोहितों और अधिकारियों की मौजूदगी में मा या मुनोतरी के कपाट खोले नई सोपी के आने तक फिलहाल तीर्थ पूरोहितों की हर रोज या मुनोतरी में पूजा आर्चना करने का प्रावधान है जिसमें कोई श्रद्धालू धाम तक नहीं पहुंच सकता है या मुनोतरी धाम में पृदान बंतरी नरींदर मोदी और सियंतीरत सिंग रावत ने ग्यारा सो एक और ग्यारा सो एक रुपए भिजवा कर पूजा आर्चना भी करवाई है और जल्द देश से कोरोना संक्रमंट हाथ में की प्रार्थन की यमनोतरी और गंगोतरी के साथी भगवान के दारनाथ की पंचमोखी चल बिग्रह उत्सव डोली शितकालिन गदेशतल उमकारिश्वर मंदर यानिकी उखी मट से रवाना हो गई है इसके बाद डोली को रच से रवाना किया गया इससे पहले उंकारिश्वर मंदिर में भैरवनाथ का दूद दही घी शहत से महाविशे कूजन हुआ और इसके बाद बुरांश की फूल माला जोगी हर याली सी मूर्ती का श्रंगार किया गया और देखें यही हो ओंकारिश्वर मठ है जिसे उखी मठ भी का जाता है यहां से जोट सो डोली है वो रवाना की गई और आपको बता दें कि कोरोना महामारी की जलते इस बार भी डोली कुरत से रवाना किया गया इस थानी लोगों ने दूर से ही बाबा के दर्शन किये अज भगवान के जानाजी की डोली अपने स्रीद का लिंग द्यस्तल ओंकारिश्वर मनिरूकिमर से स्री के जानाज धाम के लिए प्रस्तान कर चुकी है और इस वर्ष भी कुरोना काल की वज़ा से भगवान जी की डोली को वाहन के माज्यम से स्री के जानाज धाम पहुचाये जा रहा है और गौरिकुन में पहला पढ़ाव डोली का होगा उसके पश्यात भगवान की डोली वहां से पैदल स्री के जानाज धाम के लिए प्रस्तान करेगी तो कपाट खुल गए है बस थोड़ी कृपा बानवता के लिए भी बरसे यही प्रात्ना होगी इसके साथ गंगा सवेरा में आज बस करता है